नमस्कार, Money Guru की इस बेहद ही खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं स्वाति रायना। Money Guru में इस पूरे हफ्ते हमने आपको बताया कि कैसे आप आर्थिक आजादी हासिल कर सकते हैं। आज हम आपको बताने वाले हैं कि नए भारत का नया निवेश कैसा हो। न्यू इंडिया की जर्नी का हिस्सा बनने के लिए आपको किन सेक्टर्स पर फोकस करना चाहिए, कहां निवेश आपको अच्छा रिटर्न देगा और कहां आपको अपने लक्ष्यों के लिए निवेश करना चाहिए। तो नया भारत नया निवेश, आजादी के इस अमृत महोत्सव के मौके पर Money Guru की इस खास पेशकश में आज हम बेहद ही खास मेहमान से बात करने वाले हैं। उनका परिचय करा देते हैं। जे आर एल मनी के को-फाउंडर विजय मंत्री इस वक्त हमारे साथ हैं। विजय सर, बहुत स्वागत करते हैं हम Money Guru की इस बेहद ही खास पेशकश का। और आज हमारी थीम बेहद ही खास है, INDIA at hundred. यूं तो हम आजादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, पिचहत्तर साल पूरा होने का जश्न हम मना रहे हैं, लेकिन हम इससे भी पच्चीस साल आगे की प्लानिंग करना चाहते हैं और चाहते हैं कि भारत एक बार फिर से सोने की चिड़िया बने। और जिस तरीके से हम ग्रोथ स्टोरी, इंडिया की जो ग्रोथ स्टोरी है उसको देख पा रहे हैं, इस पूरे शो के दौरान अलग अलग आंकड़ों, अलग अलग दिलचस्प कहानियों के जरिए हम आपसे समझेंगे कि ये अगले पच्चीस सालों में कैसे मुमकिन हो सकता है। सबसे पहले मैं विजय सर आपसे अब तक का पिचहत्तर साल का जो सफर है वो आपसे समझना चाहूंगी, क्योंकि हम कह रहे हैं पिचहत्तर साल बेमिसाल। अगर हम अर्थव्यवस्था की बात करें, अगर हम भारतीयों की बात करें, per capita income की बात करें, हमारे जी डी पी की बात करें, पिछले पिचहत्तर साल में कितना हमने पाया है, कितना हमने पाया है?
अगर हम अगले पच्चीस सालों की बात करना चाहें तो पहले हमको ये विश्वास होना चाहिए कि पिछले पचहत्तर सालों में हमने क्या किया। अगर वो कॉन्फिडेंस है, वो डेटा है, तो अगले पच्चीस सालों की छलांग लगा सकते हैं। तो आम आदमी की इनकम नाइनटीन फिफ्टी में दो सौ पैंसठ रुपया पर ईयर थी एक आम आदमी की इनकम, जो अभी डेढ़ लाख के आसपास हो गई है। तो करीब करीब पाँच सौ साठ गुना उसके अंदर बढ़ोतरी आई है। G D P point zero four trillion dollar थी, अभी three point one eight trillion dollar है। मतलब पचहत्तर साल में जी डी पी के अंदर अस्सी गुने की बढ़ोतरी आई है। जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ नाइनटीन फिफ्टी के अंदर, तब हम लोग फूड ग्रेन मतलब खाने पीने का आइटम इंपोर्ट करते थे, जब हमारी पॉपुलेशन तीस करोड़ थी। नाइनटीन सिक्सटी में हमने फूड इंपोर्ट किया चार पॉइंट आठ मिलियन टन्स। दो हज़ार बाईस में पॉपुलेशन तीस करोड़ से बढ़ के एक सौ चालीस करोड़ के आसपास आ गई।
हमने क्या किया उस पूरे दौरान, पूरे पीरियड में फूड ग्रेन आइटम हम एक्सपोर्ट करने लगे और छह मिलियन टन भारत ने फूड ग्रेन आइटम एक्सपोर्ट किया है। तो अगर आप per capita income के आंकड़े देखें, आप जीडीपी ग्रोथ देखें, आप कोई भी सेक्टर ऑफ the economy के अगर हम डेटा देखें तो भारत ने बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से उछाल मारा है। जिन चीज़ों के ऊपर हम डिपेंडेंट थे, आज हम उन चीज़ों को एक्सपोर्ट करने लगे और अभी जिन चीज़ों पे हम डिपेंडेंट अभी है बाहर के देशों से, आने वाले पीरियड के अंदर वो चीज़ें भी हम एक्सपोर्ट करने लग जाएंगे, क्योंकि इंडिया का बेस है वो बहुत बड़ा है। और जैसे मैं आपको एक छोटा सा इलस्ट्रेशन देता हूँ, जब इंडिपेंडेंट हुआ तो भारत में रजिस्टर्ड मोटर व्हीकल तीन लाख थे, अभी रजिस्टर्ड मोटर व्हीकल तीस करोड़ है। यू एस की पॉपुलेशन टोटल तीस करोड़ है और इंडिया के अंदर रजिस्टर्ड मोटर व्हीकल ही तीस करोड़ है। और ये एक्सपांड होने वाला है, तो जो बेस ऑफ प्रोडक्शन है इतना बड़ा हिंदुस्तान में बन जाएगा कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बहुत अच्छा रहेगा और हम हर आइटम के अंदर मुझे लगता है एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो पीछे पिछले पचहत्तर सालों में इकोनॉमिक पैरामीटर में ज़बरदस्त बढ़ोतरी हुई है, लेकिन ये बढ़ोतरी खाली इकोनॉमिक पैरामीटर के अंदर ही नहीं हुई है, ये सॉफ्ट इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर भी ज़बरदस्त बढ़ोतरी हुई है। लिटरेसी रेट, साक्षरता अठारह परसेंट थी नाइनटीन फिफ्टी में, अभी अस्सी परसेंट के आसपास है। इन्फेंट मोर्टेलिटी, हर हजार बच्चे पे एक सौ बयासी बच्चे डिलीवरी के टाइम मर जाते थे, मतलब हर पांच बच्चे में एक बच्चा की डेथ हो जाती थी। अभी वो इन्फेंट मोर्टेलिटी एक सौ अस्सी के से बढ़ घट के सत्ताईस हो गई है। वुमेन फर्टिलिटी जो छः थी, मतलब एक औरत के नाइनटीन फिफ्टीज़ के टाइम छः बच्चे ऑन ऑन एवरेज होते थे, वो टोटल फर्टिलिटी दो परसेंट के आसपास आ गई है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी सैंतीस से पचहत्तर, छिहत्तर के आसपास आ गई है। तो सब पैरामीटर पे, फूड ग्रेन पे आप देख लो, मिल्क प्रोडक्शन पे बीस टाइम की बढ़ोतरी हुई है, egg production, fish production, horticulture, आप कोई भी पैरामीटर ले देखो, हिंदुस्तान के अंदर बहुत ज़बरदस्त तरक्की हुई है पिछले पचहत्तर सालों में।
बिल्कुल, तो पचहत्तर साल का सफर आंकड़ों के जरिए विजय सर आपने बताया, और हम आपको बता दें तमाम जो आंकड़े हैं ये जे आर एल मनी के सौजन्य से हम आपको दिखा रहे हैं। बहुत ही एक्सटेंसिव रिसर्च के बाद विजय जी ने हमें ये आंकड़े बताए हैं जो हम आपको इस वक्त दिखा रहे हैं, और दिखाने जरूरी भी है ये बताने के लिए कि पिछले पचहत्तर साल में कितना बदला है भारत और आने वाले पच्चीस सालों के लिए क्या प्रोजेक्शन हम देखते हैं। हमने अलग अलग एस्पेक्ट पर विजय जी आपसे समझा कि पिछले पचहत्तर साल किस तरह बेमिसाल रहे हैं और अलग अलग मायनों में हम किस तरह धीरे धीरे आत्मनिर्भर बनने की ओर कदम बढ़ा रहे हैं और बढ़ाना चाहिए भी, क्योंकि समय है, हाई पॉइंट है जिसको हम कहते हैं।
और यहाँ पर हमें बाजार, शेयर बाजार का जिक्र करना बेहद जरूरी है क्योंकि उसका भी सफर काफी ज्यादा दिलचस्प रहा है। अगर हम कहते हैं ना कि थ्री फिगर आंकड़ों से लेकर हम अब पांच फिगर आंकड़ों तक पहुंच चुके हैं, लोगों के मन में यही सवाल है कि क्या ये आंकड़े छह या सात तक भी ये आंकड़े पहुंच सकते हैं। इसलिए सेंसेक्स के सफर के तौर पर मैं आपसे जानना चाहूंगी, अगर हम पिछले लगभग कुछ बीस सालों का सफर देखें खासतौर पर सेंसेक्स का, वो कहां से कहां तक पहुंचा है?
देखिए, नाइनटीन एटीज़ में सेंसेक्स के नंबर बताते हैं, बट आप अगस्त नाइनटीन एटी टू के नंबर ले लिए जो सेंसेक्स करीब दो सौ सोलह के आसपास था। उसके बाद अगस्त, उसके पाँच साल बाद अगस्त नाइनटीन एटी सेवन में पाँच सौ के आसपास हो गया। अगस्त नाइनटीन नाइंटी टू में वो चार हज़ार के आसपास हो गया। अगस्त नाइनटीन नाइंटी सेवन के अंदर वो बढ़ के करीब करीब साढ़े चार हज़ार के आसपास हो गया। अगस्त दो हज़ार दो में तीन हज़ार के आसपास था। अगस्त दो हज़ार सात में पंद्रह हज़ार के आसपास था। अगस्त दो हज़ार बारह में वो अठारह हज़ार के आसपास था। अगस्त दो हज़ार सत्रह में वो इकतीस बत्तीस हज़ार के आसपास है और अभी साठ हज़ार के आसपास है। तो अगर आप पच्चीस पच्चीस सालों का गैप लें, nineteen eighty two to nineteen ninety seven, sorry nineteen eighty two, उसके बाद पच्चीस साल आप ऐड करें तो दो हज़ार सात, नाइनटीन एटी सेवन दो हज़ार बारह, नाइनटीन नाइंटी टू दो हज़ार सत्रह और नाइनटीन नाइंटी सेवन से लेके दो हज़ार बाईस का अगर आप दौर लें तो हर पच्चीस साल के पीरियड में अगर आप देखें तो मिनिमम सेंसेक्स का ग्रोथ ग्यारह टाइम हुआ है और मैक्सिमम सत्तर टाइम हुआ है। तो मिनिमम सेंसेक्स का ग्रोथ ग्यारह टाइम हुआ है, वो नाइनटीन नाइंटी टू से लेके दो हज़ार सात का पीरियड है, क्योंकि नाइनटीन नाइंटी टू के अंदर सेंसेक्स साठ के पी मल्टीपल पे कोट हो रहा था, क्योंकि उस टाइम वो स्कैम चला था बाजार के अंदर। बट आप अज्यूम कर सकते हैं कि ऑन ऑन एवरेज पच्चीस सालों के अंदर सेंसेक्स में पंद्रह से बीस टाइम की बढ़ोतरी होना कोई मुश्किल काम मुझे नहीं दिखता। तो सेंसेक्स की जर्नी बहुत अमेजिंग रही है, लेकिन लोग क्या है, हजार पॉइंट, पाँच सौ पॉइंट, दो परसेंट, पाँच परसेंट करेक्शन व्यू लेके बैठे रहते हैं और उस प्रोसेस में वेल्थ क्रिएट नहीं कर पाते। और यही कारण है कि बड़ी वेल्थ आज एफ I I ने इंडिया में पैसा डाल के बनाई है। एफ I I का होल्डिंग डोमेस्टिक इन्वेस्टर से बड़ा है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात क्या है, जो सबसे क्लीन एफिशिएंट कंपनीज है उसके अंदर एफ I I का होल्डिंग ज़्यादा है। तो आज हम आज़ादी का अमृत महोत्सव तो मना रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ हमको ये भी सीखना है कि अगर देश की तरक्की हो रही है तो देश की तरक्की में पार्टिसिपेट करने का इक्विटी एक बहुत अच्छा माध्यम है। उसके थ्रू पार्टिसिपेट करें तो आपको वाकई बहुत बड़ा wealth over a longer period of time बनेगा।
तो बड़ा दिलचस्प है ये आंकड़ा। उन्नीस सौ बयासी सेंसेक्स का आंकड़ा दो सौ सोलह से अगस्त दो हज़ार बाईस में लगभग साठ हजार। ये तो पिछले कुछ सालों के हमने लेवल्स देखे सेंसेक्स के, लेकिन दिलचस्प होगा ये जानना विजय जी अब आपसे कि अगले पच्चीस साल सेंसेक्स की चाल कैसी रह सकती है। जैसा मैंने शुरुआत में बोला तो तीन फिगर का यह आंकड़ा पांच फिगर पर तो पहुंच चुका है, क्या ये छह या सात फिगर तक भी जा सकता है? मतलब एक लाख, दो लाख, तीन लाख, कितना माने सेंसेक्स को अगले पच्चीस साल में? मतलब अभी तो अमृत महोत्सव है, जब भारत अपनी आजादी का शतक पूरा करेगा, INDIA@100 में सेंसेक्स कहां तक पहुंच सकता है?
ये तो अभी शुरुआत है, क्योंकि काफ़ी प्रोडक्ट का पेनिट्रेशन बहुत कम है इंडिया के अंदर, वो आने वाले पीरियड के अंदर बहुत बढ़ने वाला है। तो जिस तरह की वेल्थ इंडिया में क्रिएट होगी इक्विटी मार्केट में, वो अनप्रेसिडेंटेड रहेगी वर्ल्ड हिस्ट्री में, क्योंकि यू एस में ज़बरदस्त ग्रोथ है, लेकिन यू एस का पॉपुलेशन तीस करोड़ ही है, इंडिया का पॉपुलेशन एक सौ चालीस करोड़ है। तो जिस तरह का मार्केट बढ़ सकता है उसका कोई हिसाब किताब नहीं। एक तो ये बात। दूसरा बात ये कि इक्विटी बाजार में पैसा कैसे बनता है। इक्विटी बाजार में पैसा बनता है कंपनियों का मुनाफा बढ़ा तो। अगर कंपनियों का मुनाफा बढ़ेगा तो पाँच दस सालों में उसके शेयर में वो प्राइस होना, आना, इंक्रीज होना निश्चित है। ये दो तीन साल पाँच साल में गैप रह सकता है, लेकिन अगर कंपनियों का मुनाफा बढ़ेगा तो वो शेयर प्राइस में ग्रोथ आएगी। कंपनियों का मुनाफा क्यों बढ़ेगा? अगर इंडिया की जी डी पी बढ़ेगी। जी डी पी के दो कंपोनेंट है, inflation plus G D P growth. अगर आप दोनों को ऐड कर दें तो एब्सोल्यूट जी डी पी ग्रोथ आपको मिलेगी। पिछले दस, बीस, पच्चीस, तीस सालों में इंडिया का जी डी पी बारह से चौदह परसेंट के आसपास बढ़ा है। इक्विटी मार्केट ने उसे एक से डेढ़ परसेंट ज़्यादा रिटर्न दिया है, तो तेरह परसेंट से सोलह परसेंट, सत्रह परसेंट के आसपास इंडियन इक्विटी मार्केट का रिटर्न रहा है। अभी हम बैठ के कैलकुलेशन करते हैं कि आने वाले पच्चीस सालों में इन्फ्लेशन क्या रहेगा। आप कोई भी नंबर ले सकते हैं, छः परसेंट लें, चार परसेंट लें, पाँच परसेंट लें, जितना इन्फ्लेशन रहेगा उतना आपका डेट में पैसा बनेगा। इन्फ्लेशन के ऊपर आप जी डी पी ग्रोथ भी ऐड कर दें। जी डी पी ग्रोथ आप चार ले सकते हैं, पाँच ले सकते हैं, छः ले सकते हैं, सात ले सकते हैं। तो अगर आप दोनों को जोड़ा तो आपको मालूम पड़ा कि एब्सोल्यूट जी डी पी ग्रोथ नौ परसेंट भी हो सकती है। नौ परसेंट का मतलब है चार परसेंट उसके अंदर इन्फ्लेशन है, पाँच परसेंट जी डी पी ग्रोथ है। तो एब्सोल्यूट जी डी पी ग्रोथ अगर आप नौ परसेंट लें, दस परसेंट लें, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, कुछ पंद्रह अगर आप लें तो अभी यहां से आप सेंसेक्स के नंबर बहुत इजीली निकाल सकते हैं। अगर जी डी पी खाली नौ परसेंट बढ़ा एब्सोल्यूट टर्म में, तो आपको सेंसेक्स पाँच लाख के ऊपर दिखेगा। अगर जीडीपी पंद्रह परसेंट के आसपास बढ़ा तो आपको सेंसेक्स का नंबर बहुत ज़बरदस्त दिखेगा, आपकी समझ के बाहर रहने वाला नंबर वो। और ये पॉसिबिलिटी है क्योंकि ये पॉसिबिलिटी पिछले पचहत्तर साल, चालीस साल, तीस साल में हम लोगों ने देखा है। लेकिन हम एक छोटी सी चीज़ को देख के डर जाते हैं, फिर बड़ा कॉल लेते नहीं है। आज़ादी का अमृत महोत्सव है, लेकिन अमृत आने से पहले विष आता है और विष को अपने गले में रखने की हम में क्षमता होनी चाहिए, तभी अमृत मिलता है।
हम्म, बिल्कुल, आपने जो आंकड़े बताए विजय सर, ये वाकई बहुत इंटरेस्टिंग भी है और उत्सुकता भी इससे जनरेट हो रही है लोगों में। आप कहने की कोशिश कर रहे हैं कि नौ परसेंट की दर से अगर हम देखें सेंसेक्स को बढ़ता हुआ, जीडीपी के हम आंकड़ों के लिहाज से बात कर रहे हैं, तो अगले पच्चीस सालों में नौ परसेंट के हिसाब से सेंसेक्स पांच लाख पहुंच सकता है। मतलब एक लाख की वैल्यू आपकी नौ लाख रुपए होगी। वहीं अगर दस परसेंट के हिसाब से देखें तो आपके एक लाख की वैल्यू होगी चौदह लाख रुपए और उन्नीस लाख ग्यारह परसेंट के हिसाब से, मतलब एक लाख की वैल्यू तैंतीस लाख होगी।
बिल्कुल,
ये हम आपको दिखा भी रहे हैं ग्राफिक्स में। ये तो सेंसेक्स के अलग अलग जो दर है उसके हिसाब से ग्रोथ हम बता रहे हैं। मतलब फाइनल जो आपने बोला है बीस परसेंट तक, माफ कीजिए बीस लाख तक सेंसेक्स अगले पच्चीस साल में पहुंचने का मादा रखता है विजय सर।
अगर इंडिया की जीडीपी एब्सोल्यूट टर्म में पंद्रह परसेंट बढ़ती रही और कॉर्पोरेट प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती रही तो कोई रीजन नहीं है। लेकिन आप चलो पंद्रह परसेंट ही मत लो, आप दस परसेंट ले लो, ग्यारह परसेंट ले लो, बारह परसेंट ले लो, तो आपको इतना रिटर्न छूटेगा। लॉन्ग पीरियड के अंदर सोलह, अठारह, बीस परसेंट रिटर्न जनरेट नहीं होता है। लेकिन अगर आप तीस चालीस साल का पीरियड लो तो रिटर्न आप कम रखो, आठ से परसेंट से बारह परसेंट के आसपास रिटर्न रखो, तो भी आपका बहुत बड़ा पैसा बनता है। क्योंकि कोई पैसा आठ परसेंट पे कंपाउंड हो पच्चीस तीस चालीस चालीस सालों तक तो बहुत बड़ा पैसा बनेगा। हम इन चीज़ों को देखते नहीं हैं, हम खाली अपनी हिस्ट्री देखें पचहत्तर साल की तो आपको मालूम पड़ेगा। इंडिपेंडेंस के बाद जिस तरह का हमारा एक्सपांशन हुआ, हर प्रोडक्ट लाइन के अंदर आप देख लीजिए, अभी सब चीज़ों की अफोर्डेबिलिटी बढ़ गई है। नाइनटीन फिफ्टी में आपको एक कार लेनी होती तो आपको अट्ठाईस साल की इनकम लगानी पड़ती, अभी दो साल की इनकम में कार आ जाती है। रेफ्रिजरेटर अगर आप नाइनटीन फिफ्टी में लेना होता तो उसमें छः साल की सैलरी लगानी पड़ती, छः साल की इनकम लगानी पड़ती एक आम आदमी को, तब रेफ्रिजरेटर अफोर्ड कर सकता। अभी वो चौबीस पच्चीस दिन की सैलरी में, इनकम में रेफ्रिजरेटर अफोर्ड कर सकता है। तो अफोर्डेबिलिटी बढ़ गई है, इसलिए लार्ज पूल ऑफ पॉपुलेशन ये जो प्रोडक्ट इंडियन कंपनीज बना रही है उसको कंज्यूम कर सकते हैं। और दूसरी सरकारी पॉलिसीज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जैसे आपको बताऊं मैं, हर घर बिजली योजना हर घर बिजली नाइन टू थाउजेंड फोर्टीन में जब मोदी जी आए तो उन्होंने बोला कि हर घर बिजली पहुंचानी है। तो जब हर घर बिजली पहुंची, तो जब घर में बिजली पहुंचती है तो सबसे पहले कोई भी end consumer electric wire, switches वगैरह का कंजम्पशन करता है। तो आप देखिए पिछले आठ दस सालों में जो इलेक्ट्रिक वायर्स बनाने वाली कंपनियां, स्विचेस बनाने वाली कंपनियां, उनके दाम कितने बढ़ गए, क्योंकि वहाँ बहुत बड़ा डिमांड आया। अभी हर घर जल योजना सरकार चला रही है। दो हज़ार उन्नीस में पंद्रह सोलह परसेंट लोगों के पास नलके का पानी था, अभी वो इकतालीस परसेंट हो गया और दो हज़ार चौबीस तक उसको करीब करीब सौ परसेंट तक पहुंचाने का आ, सरकार ने एक गोल लिया है। जब हिंदुस्तान में छह लाख गांव है, जब छह लाख गांव में वाटर टैंक बनेंगे, कितना सीमेंट कंज्यूम होगा, पाइप्स बनेंगी, कितना स्टील कंज्यूम होगा, वहां पे कितने फिटर्स, कितने प्लम्बर्स, कितने वाटर प्यूरिफाई करने वाले लोगों को जॉब्स मिलेंगे। तो मैं तो खाली एक दो आंकड़े आपको बता रहा हूं। अगर आप इंडियन I T industry को देखें तो भारत सरकार के पास टोटल एम्प्लॉय पचास लाख है, लेकिन इंडियन I T industry के अंदर पचास लाख लोग एम्प्लॉयड हैं। उनकी सैलरी का बिल करीब साढ़े पांच लाख करोड़ के आसपास है। ये आंकड़े हम करेक्शन एक परसेंट दो परसेंट मार्केट के चक्कर में रह जाते हैं और बड़ी पिक्चर नहीं देख पाते। बड़ी पिक्चर है कि सारी दुनिया की निगाहें आज भारत के ऊपर है। अगर हम लोगों में कॉन्फिडेंस नहीं है तो ये पैसा कोई और बना के लेके जाएगा।
Money Guru आर्थिक आजादी स्पेशल एपिसोड आप देख रहे हैं, नए भारत का नया निवेश, अगले पच्चीस सालों के लिए क्या हो निवेश प्लान, इस पर कर रहे हैं खास चर्चा। अब जे आर एल मनी के को-फाउंडर विजय मंत्री हमारे साथ हैं। विजय जी, अब अगले पच्चीस सालों का रोड मैप निवेश का हम आ, कोशिश करेंगे आपके जरिए बनाने की और समझने की कोशिश करेंगे कि अगले पच्चीस साल में आ, कहां पर निवेश से पैसा बन सकता है, कहां पर हमें आ, ज्यादा फोकस करना चाहिए। अगर हम आ, कुछ सेक्टर स्पेसिफिक बात करें, आ, अब तक जितने भी हम सेक्टर देख पा रहे हैं, जितना हम ग्रोथ अलग अलग सेक्टर्स में देख पा रहे हैं, किस सेक्टर में आपको पोटेंशियल लगता है आने वाले समय में ग्रोथ का?
पहले मैं इसके पहले आपको बताऊंगा कि अगर आप डेट में investment करना चाहें तो डेट में आपका पैसा इन्फ्लेशन के आसपास बनेगा। इन्फ्लेशन अगर छह टका रहा तो डेट का रिटर्न भी छह परसेंट के आसपास रहेगा। उसके ऊपर रिटर्न आप डेट में चेस करने गए तो रिस्क बढ़ जाती है। तो डेट हमेशा इन्फ्लेशन के आसपास रिटर्न देता है, उसमें capital in absolute term growth नहीं हो पाती। अगर आप टैक्सेशन उसके अंदर ऐड कर दें तो डेट के अंदर लॉन्ग टर्म में पैसा टूटता है, लेकिन आपको तीन से पाँच साल का जो अपना आने वाला कैश फ्लो है वो आपको डेट में रखना है। दूसरा, रियल एस्टेट में पिछले पचास साठ सालों में बहुत लोगों का पैसा बना है, क्योंकि इंडिया की पॉपुलेशन तीस करोड़ से एक सौ चालीस करोड़ हो गई।
आने वाले पीरियड के अंदर जो पहले बोलते थे ना कि एक लाख की ज़मीन पाँच करोड़ में बिक गई, वो कहानी ख़त्म है। आने वाले पीरियड के अंदर रियल एस्टेट अच्छा करेगा, लेकिन जिस तरह में पास्ट में पैसा बना उस तरह का पैसा रियल एस्टेट में आने वाले पीरियड के अंदर नहीं बनेगा। तो सेकंड बात है। थर्ड बात, बड़ा पैसा इक्विटी में बनेगा और इक्विटी के अंदर भी कौन कौन से सेक्टर है जहां मल्टी ईयर थीम हमको बहुत अच्छी लगती है। एक बहुत बड़ी मल्टी ईयर थीम हमको अच्छी लगती है कि फॉर्मलाइजेशन ऑफ इंडियन इकोनॉमी हो रही है। पहले कैश का ट्रांजैक्शन बहुत होता था, धीरे धीरे साल दर साल कैश के ट्रांजैक्शन कम हो जाएंगे, तो B F S I, banking, financial services and insurance industry में काफ़ी ज़्यादा स्कोप है। तो उसमें बैंक हो गया, एन बी एफ सी हो गया, हाउसिंग फाइनेंस कंपनी हो गया, asset management company, insurance company, stock broking company, और इन सब काम को जो फैसिलिटेट करती है, जैसे depositories company, stock exchanges, इनका बहुत बड़ा स्कोप आने वाले पीरियड के अंदर और बढ़ने वाला है। एक तो ये सेगमेंट बहुत मजबूत होने वाला है। दूसरा सेगमेंट, जब भी किसी कंट्री की G D P two thousand per capita income two thousand dollar से ज़्यादा बढ़ती है तो डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग बहुत बढ़ जाती है। तो डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग हो गया, लोग बाहर जाके खाना खाएंगे, बाहर से खाना ऑर्डर करेंगे, ट्रैवल ज़्यादा करेंगे, कार का कंजम्पशन हो गया, डिस्क्रिशनरी काफ़ी प्रोडक्ट का कंजम्पशन हो गया जो बेसिक नेसेसिटी के ऊपर है, तो सारे सेक्टर ऑफ इंडियन इकोनॉमी के अंदर बहुत ज़बरदस्त तेजी आने वाली है। तीसरा बहुत बड़ा सेक्टर जो एवरग्रीन रहने वाला है, मुझे लगता है फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट है। दो इंडिया में वेल्थ बन रही है, पैसा बन रहा है, बट हम लोग हेल्दी लाइफ स्टाइल नहीं जी रहे हैं, इसलिए और लाइफ स्टाइल डिजीजेज इंडिया में बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो उसका एक काउंटर है कि आपको फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर काफ़ी अच्छा हमको प्रोग्रेस दिखता है। I T industry definitely India की आज लीडर है, वह हमको ठीक पैसा बनता हुआ दिखता है। तो ये चार पांच बड़े सेक्टर है, लेकिन सबसे बड़ा ब्यूटी इंडियन मार्केट का आपको स्वाति जी बताऊं क्या है, इंडियन मार्केट जैसा डाइवर्सिफाइड मार्केट दुनिया में कहीं नहीं मिलेगा। ताइवान के अंदर सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री साठ परसेंट सेक्टरल वेटेज है इंडाइसेस के अंदर। रशिया के अंदर old economy like oil, gas, energy का पचास परसेंट वेटेज है। ब्राजील के अंदर ये कहानी है। इंडिया ही ऐसा है जहां आपको pharmaceutical, consumer discretionary, I T, textile, banking, हर तरह की इंडस्ट्री और कोई भी इंडस्ट्री उसको डोमिनेट नहीं करती है। तो बहुत बड़ा डिवर्सिफाइड आपको पोर्टफोलियो आ, मिल जाता है अगर आप ब्रॉडर सेंसेक्स इंडेक्स या डाइवर्सिफाइड इक्विटी म्यूचुअल फंड के द्वारा पैसा डालना चाहें तो।
बिल्कुल, और शो के अंत में विजय जी आपसे जानेंगे, आपने बोला इक्विटी ही है इंडिया की ग्रोथ स्टोरी का एक बड़ा योगदान जो दे सकता है, इसलिए अगले पच्चीस साल के लिए या आगे आने वाले कुछ सालों के लिए, क्योंकि अगले पच्चीस सालों के लिए वो निवेशक अब निवेश करेंगे, वो निवेशक अब योगदान देंगे इंडिया की ग्रोथ स्टोरी में, जो कि नए भारत की नींव अब रखेंगे। हम मिलेनियल्स की बात कर रहे हैं, युवा पीढ़ी की बात कर रहे हैं, तो उन्हें आप निवेश के क्या टिप्स देंगे कि आ, कैसे अगले पच्चीस सालों में उन्हें अपने पोर्टफोलियो को सेट करना चाहिए?
देखिए, सबसे पहले ज़रूरी है कि उनको अपना फाइनेंशियल प्लान बनाना चाहिए और सबसे पहले अपना रिटायरमेंट सिक्योर करना चाहिए, अपना हेल्थ इंश्योरेंस लेना चाहिए, लाइफ इंश्योरेंस कवरेज लेना चाहिए, लेकिन अपना रिटायरमेंट के ऊपर भी दिमाग लगाना चाहिए और वो पैसा long term equity mutual fund के द्वारा ही वो पैसा डाले। इन्वेस्टर को ईगो ट्रिप पे नहीं जाना चाहिए कि आप क्रिप्टो में डाल दिए क्योंकि is a new thing. किसी पीयर प्रेशर में आके बात नहीं करना चाहिए। जब भी आप investment करो आपको एक चीज़ क्लियर होनी चाहिए कि मैं किसको पैसा दे रहा हूँ, वो कौन है पीछे उसके। म्यूचुअल फंड में आपको म्यूचुअल फंड कंपनीज मालूम है और उसके पीछे कौन सी कंपनी में इन्वेस्ट किया वो मालूम है। क्रिप्टो में आपको ये मालूम नहीं है कि पीछे कौन खड़ा है, और अभी तो और खुलासा हो गया कि लोग डिसऑन कर रहे हैं कि हमारी कंपनी नहीं है। तो नए इन्वेस्टर को क्या करना चाहिए ये भी ज़्यादा समझना जरूरी है और क्या नहीं करना चाहिए ये जानना भी मेरे हिसाब से बहुत ज़रूरी है। तो उनको लॉन्ग टर्म प्लानिंग करनी है तो खाली उनको ये देखना है कि कौन से प्रोडक्ट मैं डेली कंज्यूम कर रहा हूं एज अ इंडिविजुअल। तो सुबह टूथपेस्ट का प्रोडक्शन कंजम्पशन लिया आपने, बाथरूम गए तो आपने टाइल, शेविंग क्रीम, हर जो भी आप प्रोडक्ट कंज्यूम करें वो प्रोडक्ट कौन सी कंपनियां बनाती है, खाली उनके द्वारा अगर आप निवेश किए तो आपका बहुत अच्छा पैसा बन जाएगा।
जी, बहुत धन्यवाद करेंगे विजय मंत्री जी, आप हमारे साथ आज के इस बेहद ही खास एपिसोड में शामिल हुए। INDIA at hundred, इस पर हमने खास चर्चा की। अब तक के पचहत्तर साल का सफर और आगे आने वाले पच्चीस साल कैसे बनेंगे बेमिसाल, इस पर खास चर्चा करने के लिए बहुत धन्यवाद। और Money Guru में आज की इस खास पेशकश में बस इतना।